अच्छा जी, लास्ट वीडियो में हमने देखा था Maitland's concept के fundamental components का फर्स्ट पार्ट, ठीक है, जो था हमारे पास पेशेंट सेंटर्ड अप्रोच। अब हम उसका सेकंड कंपोनेंट देखेंगे, ठीक है, brick wall approach. तो brick wall approach क्या होता है वो अब हम डिस्कस करेंगे। अच्छा जी, लास्ट वीडियो में हमने देख लिया था कि हमारे पास फर्स्ट जो कंपोनेंट था, ठीक है, पेशेंट सेंटर्ड अप्रोच, वो क्या होता है, ठीक है। अब हम देखेंगे Maitland's concept का सेकंड fundamental कंपोनेंट जो हमारे पास है brick wall approach, ठीक है। अब brick wall approach हमारे पास क्या होता है, नेम से ही पता लग रहा है, ठीक है, brick wall approach, ठीक है, कि हमारे पास एक जो सी है ना वो वॉल होगी, ठीक है, एक वॉल होगी और वॉल के एक तरफ हमारे पास क्या होगा, थ्योरेटिकल नॉलेज होगा और दूसरी तरफ क्या होगा, क्लिनिकल, ठीक हो गया। अच्छा, फॉर एग्जांपल कि अब हमारे पास कोई पेशेंट आता है, ठीक है, हमारे पास कोई पेशेंट आता है तो वो जो है ना हमें आ, कहता है कि उसकी ना एल्बो में पेन है, ठीक है। हमारे पास क्या आ रहा है कि वो कह रहा है कि एल्बो में पेन है और सोरनेस है, ठीक है। तो सिम्टम्स हमारे पास क्या शो होंगे कि उसको जो सी है ना वो शार्प पेन होगी on the outside of the elbow, ठीक है, एल्बो के आउटसाइड मतलब lateral side of the elbow पे, ठीक है, हमारे पास क्या उसको पेन हो रही है, ठीक है, शार्प पेन हो रही है, ये हमारे पास होंगे सिम्टम्स, ठीक है। अब साइंस हमारे पास क्या शो हो रही हैं कि उसको पेनफुल जो और स्टिफनेस एल्बो एक्सटेंसर है, ठीक है। और ये हमें भी पता है कि हमारे जो उनसे है ना वो एल्बो की जो एक्सटेंसर्स होती हैं, ठीक है, वो हमारे पास होती हैं एल्बो के लेटरल साइड पे, ठीक हो गया। तो हमारे पास क्लिनिकल नॉलेज क्या हमें कह रहा है सारा कुछ के एल्बो पेन है, ठीक है, सिम्टम्स क्या आ रहे हैं कि शार्प पेन है आउटसाइड ऑफ द एल्बो, ठीक है, और साइंस हमारे पास क्या है कि पेनफुल एल्बो एक्सटेंशन और स्टिफ है, ठीक हो गया। अच्छा, ये हमारे पास थी इसकी क्लिनिकल सारा कुछ, ठीक है। अच्छा, अब अगर हम अपने थ्योरेटिकल नॉलेज को माइंड में लाएंगे, ठीक है, दूसरी तरफ वॉल की दूसरी तरफ अगर थ्योरेटिकल नॉलेज को अपने लेके आएंगे, ठीक है, तो हमारे माइंड में फ़ौरन से आ जाएगा कि हमने पढ़ा था कि हमारे पास जो है ना एल्बो की आउटसाइड होगी तो वो क्या होगा, लेटरल साइड होगी, ठीक हो गया। अच्छा, अब हमारे पास अगर एल्बो के एक्सटेंसर स्टिफ हैं, ठीक है, और पेनफुल है तो वो कहाँ पे हमारे पास होते हैं, ठीक है, एल्बो की लेटरल साइड पे, ठीक है, एल्बो की लेटरल साइड पे एक्सटेंसर्स होते हैं, ठीक है, और मीडियल साइड पे क्या होंगे, फ्लेक्सर्स होंगे, ठीक है। तो हमारे पास जो एल्बो के एक्सटेंसर्स हैं वो लेटरल साइड पे, ठीक है, तो वो पेन होंगे, ठीक हो गया। अच्छा, उसके अलावा हमें ये भी बात माइंड में आ जाएगी फ़ौरन से कि हमने ये बात भी पढ़ी थी, ठीक है, कि अगर हमारे पास एल्बो के जोन से है ना वो एक्सटेंसर्स पेनफुल हैं, ठीक है, तो एल्बो की जोन से है ना हमारे पास होगी वो टेनिस एल्बो उसको हम बोलेंगे, ठीक है। लेटरल साइड पे हमारे पास जोन से है ना वो पेन हो रही है एल्बो के, तो वो है हमारे पास टेनिस एल्बो, ठीक है। तो ये हमारे पास होगा brick wall approach, ठीक है। तो brick wall approach में हमारे पास क्या हो रहा है, एक साइड पे थ्योरेटिकल नॉलेज रखा है, दूसरी तरफ से पे क्लिनिकल, ठीक है। क्लिनिकल नॉलेज हमें क्या कह रहा है कि एल्बो में पेन है, ठीक है, और आउटसाइड ऑफ एल्बो में है, ठीक है, और साइंस हमारे पास क्या आ रहे हैं कि एल्बो की जो एक्सटेंशन है वो पेनफुल और स्टिफ है, ठीक है। और थ्योरेटिकल नॉलेज हमें क्या कह रहा है कि अगर हमारे पास एल्बो की आउटसाइड पे पेन है, ठीक है, तो इसका मतलब ये है कि वो लेटरल साइड ऑफ एल्बो में पेन है, ठीक है। और अगर लेटरल साइड ऑफ एल्बो में पेन है तो हमारे पास क्या होगा कि एल्बो के जो से एक्सटेंसर्स हैं, ठीक है, वो ही स्टिफ होंगे, ठीक हो गया। तो थ्योरेटिकल नॉलेज में हमारे पास जो क्लियर बात आ जाएगी वो ये होगी कि टेनिस एल्बो है हमारे पास, ठीक हो गया। तो ये हमारे पास है brick wall approach.